Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम designer blouse बनाने वाले हैं और इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर 34 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग लेनी है हमको वन मीटर और मेन फैब्रिक भी हमने वन मीटर लिया है। इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो सबसे पहले हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और अब हमें यहाँ पे लेंथ लेनी है। लेंथ हम यहाँ पे रख रहे हैं थर्टीन पॉइंट फाइव इंच, तो हम यहाँ पे मार्क करेंगे फिफ्टीन पॉइंट फाइव इंच पर। यहाँ पे हमने टू इंच एक्स्ट्रा लिया है। शोल्डर लेंगे फाइव पॉइंट फाइव इंच, आर्महोल ले रहे हैं हम सिक्स इंच। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है तो थर्टी फोर का फोर्थ पार्ट होगा eight point five inch, two point five inch margin के लिए। वेस्ट है ट्वेंटी एट, उसका फोर्थ पार्ट लेना है seven inch, two point five inch tucks के लिए और टू पॉइंट फाइव इंच मार्जिन के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे। वन इंच से आर्महोल के साइड पे गुलाई देनी है। अब यहाँ पर हमें टक्स पॉइंट की मार्किंग करनी है टेन इंच पर। यहाँ से थ्री पॉइंट सेवेंटी फाइव इंच, यहाँ से three point twenty five inch. Tucks की विड्थ टू पॉइंट फाइव इंच रखनी है और इस तरीके से शेप दे देना है। प्रिंसेस कट का शेप दे दिया है। अब यहाँ पर हमें साढ़े तेरह इंच पे मार्क करना है। इस तरीके से इसके ऊपर हम जाएंगे वन इंच और इस तरीके से शेप देना है। नेक की विड्थ टू पॉइंट फाइव इंच, नेक की लेंथ हमने सेवन इंच रखकर लाइन को ड्रॉ कर दिया। अब इसको हमें कट करना है तो बेल्ट हमारी यहाँ पर अलग कट होगी। अब ये जो हमारी बेल्ट थी, बेल्ट को हमने कट कर लिया है डार्ट्स की। यहाँ पे नीचे के साइड हम हाफ इंच का इस तरह से कर्व शेप देंगे। अब हमें यहाँ पे बेल्ट को कट करना है। तो यहाँ पे टू पॉइंट फाइव इंच है विड्थ इसकी, तो यहाँ पर हमें टू पॉइंट फाइव इंच पर रखकर इस तरीके से शेप देनी है। इसको हम इस तरह से कट कर देंगे। तो ये वाली शेप हमारी यहाँ पर इस तरीके से आएगी। बेल्ट हमारा इस टाइप से आएगा, ये देखिए, ठीक है, एक के ऊपर एक ओवरलैप होगा। तो हमें एक बेल्ट को रखकर इसको कट करना है।
ये देखिए, इस तरह से हम बेल्ट को कट कर देंगे और जो हमारी बेल्ट की शेप है वो किस टाइप से आएगी, इस तरह से आएगी। ये देखिए, एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होगी। तो इसकी कटिंग अब हम यहाँ पर बैक पार्ट की करेंगे। यहाँ पर हाफ इंच आई हुक की पट्टी के लिए लिया, शोल्डर 5.5 इंच, आर्मोल लेना है 6 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट 8.5 इंच, 2 इंच मार्जिन के लिए। टोटल लेंथ हम 14.5 इंच रखेंगे। वेस्ट का fourth part 7 inch, 2 inch margin, 1 inch back tucks के लिए रखना है और साइड से लाइन को ड्रॉ करना है। 1 इंच से आर्मोल के साइड पे गोलाई देनी है और इसको हम कट करेंगे। तो इसकी कटिंग हमने कर दी है। अब इसकी हम मेन फैब्रिक पर कट करेंगे इसको। कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम नेक को कट करेंगे। नेक की विड्थ हमने 2.5 इंच रखी है। अब यहाँ पर हमें इस तरीके से शेप देना है। इसको हमें कट कर लेना है।
स्टिच कर लिया हमने इसको, अब कट लगा लेना है पूरे ही नेक पर और उसको पलट देना है। पलटने के बाद साइड से एक स्टिच करेंगे लाइनिंग फैब्रिक पर और इसको पूरा ही पलट देना है। तो देखिए पूरा पलटने के बाद हमने इसको स्टिच कर लेना है। नेक पर फिनिशिंग कर दी है, साइड से भी स्टिच कर लिया। अभी जो प्रिंसेस कट वाले पार्ट है उन्हें हम साइड में इस तरीके से स्टिच करेंगे दोनों पार्ट को। तो दोनों पार्ट को स्टिच कर लिया। अब ये जो बेल्ट है, बेल्ट को हमें रेडी करना है। तो मेन फैब्रिक को राइट साइड पर, उसके ऊपर लाइनिंग फैब्रिक रखकर इनको पलट दिया है। अब ये दोनों लुक जो है इसके वो इस टाइप से आएंगे, लेकिन इसे अभी हमें स्टिच नहीं करना, हमें यहाँ पर बेल्ट लगानी है। तो ऊपर के साइड पर हाफ इंच छोड़ देना है, वो हमारा स्टिचिंग में जाएगा। यहाँ पर बच रहा है one point twenty five inch. यहाँ पर हम थ्री इंच पे मार्क कर रहे हैं और इस तरीके से लाइन को ड्रॉ कर दिया है। इसकी जो लेंथ है वो हमने यहाँ पर ट्वेंटी इंच की है। अब यहाँ पे हमें शेप देना है इसका। शेप देने के बाद इसको साइड से हम स्टिच करेंगे। ये देखिए यहाँ से पूरा स्टिच करना है, इस तरीके से शेप देना है। शेप देने के बाद इसे हमें पलट लेना है। ये देखिए यहाँ पर बेल्ट को नीचे के साइड से स्टिच करेंगे, ठीक है। तो उसमें हमें एक पट्टी लगानी पड़ेगी, पट्टी से वो कवर हो जाएगा। ये देखिए तो मैंने यहाँ पर ये इस टाइप से पट्टी लगाई, जैसे हम हुक की पट्टी लगाते हैं सेम वैसे ही लगाना है और उसको इस तरह से कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो ये बेल्ट तो भी हमको साइड पे रखना है, पहले हम यहाँ से इसको स्टिच कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये ऊपर ने ऊपर के साइड से इसको स्टिच कर लिया है। अब हमें यहाँ पर नेक बैक जो पार्ट का नेक है उसको रेडी करना है। तो उसकी विड्थ 2.5 इंच रखेंगे, लेंथ हम रखेंगे इसकी 9.5 इंच, थोड़ा सा बढ़ा रहे हैं हम उसको। यहाँ से इस तरीके से शेप देना है।
नीचे के साइड से देखिए हम थ्री इंच की मार्किंग करेंगे और यहाँ पर डिज़ाइन बनाएँगे। विड्थ में वन पॉइंट फाइव इंच लेना है और इस तरीके से शेप देना है। इसको हम कट करेंगे। कट करने के बाद मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखना है, उसके ऊपर लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और नेक को स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद पूरे ही नेक पर कट लगाना है, इसको पलट देना है। पलटने के बाद इसको आयरन करेंगे और स्टिच करेंगे। अब हम यहाँ पर हुक की पट्टी और आई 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 की पट्टी लगाएँगे। तो हुक की पट्टी को इस तरह से डबल करते हुए स्टिच करना है। अंदर की साइड पूरी फोल्ड हो जाएगी और जो आई की पट्टी है उसको हमें यहाँ पे बाहर के साइड पर थोड़ा सा दिखाना होता है जिसमें हम आई लगाते हैं। इस तरह से दोनों पट्टियाँ कंप्लीट कर ली हैं। ठीक है, ऊपर के साइड हमारे हुक लगेंगे। बैक टक्स लगाना है जिसकी लेंथ हमने फोर इंच रखी है। ये हमारी स्लीव्स है, स्लीव्स की लेंथ हम सिक्स इंच रखेंगे। वन इंच इसमें प्लस करना है, मार्जिन का सेवन इंच लेना है। आर्मोल आ रहा है हमारा नाइन इंच, तो ये तो पार्ट है हमारा एट इंच तक के समथिंग। तो इसमें हम थोड़ा सा जॉइंट लगाएँगे। तो अभी नॉर्मली थ्री इंच पर स्लीव्स को हम डाउन कर रहे हैं। यहाँ पर स्लीव्स राउंड का हाफ और टू इंच मार्जिन का ऐड कर लिया है, इसको हम कट करेंगे। साथ में इसका जॉइंट भी कट कर लेना है। जॉइंट लगा लिया, अब इसको कट करना है तो हम यहाँ पे मार्क करेंगे नाइन पॉइंट फाइव इंच पर। इस तरीके से शेप देकर इसको कट करना है। स्लीव्स राउंड हमारा ट्वेल्व है, उसका हाफ लिया सिक्स इंच, टू इंच मार्जिन के लिए एट इंच पे मार्किंग करके इस तरह से शेप देकर कट करना है। टू पार्ट्स में फ्रंट के लिए शेप देनी है। अब इसको हमें यहाँ पे कट करना है।
यहाँ से हम मार्क करेंगे थ्री इंच पर, यहाँ से हम मार्क करेंगे टू इंच पर। इस तरह से वी शेप देकर कट करना है। मैन फैब्रिक पर साथ रखकर स्टिच कर दिया है। ऊपर और नीचे दोनों साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करके इस पर कॉर्नर लगा देना है, कट लगा देना है कॉर्नर पर। इसको हम पलट देंगे। ये देखिए ये पलट गया है, साइड से स्टिच आयरन भी कर दिया है। अभी हमारे पास फैब्रिक है, इसकी लेंथ हमने सेवन इंच रखी है और सॉरी विड्थ इसकी सेवन इंच है और लेंथ इसकी हमने रखी फिफ्टीन इंच। इस तरीके से प्लेट्स डालनी है इस पर, एक साइड से पूरा जॉइंट आएगा और दूसरे साइड से इस तरह से थोड़ा सा दूर दूर पर आएगी प्लेट्स। इसको हमें सेट करना है। ये देखिए अब यहाँ पर हमें इसको सेट करना है। इस पर शोल्डर को स्टिच करना है। शोल्डर को स्टिच करने के बाद स्लीव्स जॉइंट कर देनी है दोनों ही साइड से। इस तरह से स्लीव्स जॉइंट होगी। स्लीव्स को जॉइन कर लिया। अब हम यहाँ पे मार्किंग करेंगे चेस्ट और वेस्ट की। तो यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट और चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। बैक में भी हमें मार्किंग कर लेनी है वेस्ट के फोर्थ पार्ट की। तो ये देखिए हमने यहाँ पर इसमें फिटिंग लगा लेनी है। स्लीव्स राउंड जो है वो ट्वेल्व इंच है, तो ट्वेल्व इंच पे मार्क करना है। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए फिटिंग लगानी है। फिटिंग लगाने के बाद हम यहाँ पे बेल्ट को ज्वाइन करेंगे इस तरह से, और ये सिर्फ यहीं तक आएगा जहाँ तक हमने फिटिंग लगाई है।
Blouse बनकर कंप्लीट हो गया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.